हरे कुछना राधे राधे हमारी पिछली विडियो विशाक पूर्मिमा और विशाक उध्यापन विधी जो हमने बताई थी उस विडियो पर बहुत सारे कशना रहे हैं आज इस विडियो में हम उन्ही पश्नुपत चर्चा करते हैं उससे पहले आपको कुछ आसान और कारगर उपाएं बताती हूँ जिसे विशाक पूर्मिमा पर करने से जीवन में सुक शांती समृति आती है मालक्षमी की कृपा मलती है तेखो ने पहले की विडियो में मैं आपको विशाक का महतम तो बताई चुकी हूँ पिछली विडियो में ये भी बताया था कि विशाक महिना बहुत महत्वकारी है और उतना ही पुन्य दाई एक अकीनी विशाक पूर्मिमा की दिती है विशाक पूर्मिमा बड़ी पूर्मिमा में से है इसलिए वेशाक पुनिमा जिसे बुद्ध पुनिमा भी कहते हैं इस दिन अपार धन की प्राप्ति के लिए सुभा उठकर पीपल के पेड़ के सामने कुछ मूंठा चरहा कर जनर्पित करें इस दिन धन और वैभव की प्राप्ति के लिए पीपल के पेर के नीचे घी का तीपक चलाएं और साथ ही घर में माता नक्ष्मी और भगवान विश्नी की पुजा जरूर करें जिनों ने पूरे विशाक में पीपल की पुजा की है वो तो विशाक पुणिमा पर पीपल की पुजा करेंगे ही तो जिन लोगों ने विशाक में पूरे महीने कुछ नहीं किया है वो कम से कम विशाक पुणिमा के महत्व का फाइदा उठाएं और इस पे जरूर करें देखो, पीपल की पूछा करने में जादा कुछ नहीं है, आप पीपल को जिक्ष की नीचे जाएए, वहाँ पे उन्हीं कुछ मीथा रपित कीजिए, जल रपित कीजिए, ठीक है, और बड़ी चीज नहीं है, बड़ी चीज नहीं है, इसका जो इफेक्ट होगा, वह बहुत कहीं हमारे पास कमेंट आते हैं कि कपल्स के बीच में बहुत मत भेज गाता है, ठीक है, तो सफल दामपत्य जीवन के लिए, वरिशाख पुनिमा के दे, पती पत्नी दोनों मिलकर, पून चंद्रमा को काय के दूद का अर्द दे, जो रात में हम जल से अर्द देना बताते ह उसकी जगह दूब से अर्द दे, इससे दामपत्य जीवन में मधूरता आएगी, आप दो चत्ते चले जाए, फिर वहां पे पून चंद्रमा को देखें, और पती-पती दोनों एक साथ मिलकर चंद्रमा को अर्द दे, एक और अग्या बहुत सलकारी पताते हो पाए, मा लक कोडियों को माता के आगे से उठा ले और लाल कपड़े में बांध कर जहां पे आप पैसे रखते हो तिजोरी में किसी ब्रॉर मेल मारी में वहां पे रखते हो इस उपाए से घर में धन की कोई कमी जीवन भर नहीं रहते हो पर आपको एक और चीज याद रखनी है इसके ब अगले दिन नए लाल कपड़े में बांध कर फिर से तुजोरी में रखना है तो 11 कॉडिया वही रहेगी बस हर महीने हर पून माशी पर आप ये दुबारा दुबारा करते जाएंगे इससे मालक्षमी की कृपा पे सदय बनी रहेगी पून माशी पर मालक्षमी की और विश पून दित फूल चड़ा है इत्र माता के वस्तरों पे चड़के और माता को घर में स्थाई भूच से निवास करने के प्रातना करें इससे मालक्षमी की बहुत बहुत अब अब ये तो हो गए कुछ उपाए जिससे जीवन में धन की कमी दूर होगी और मालक्षमी की कितनी milhões दान करना है कितना समान दान करना है है कितना समान करना है ये हर इसकी सामों हैना अग तो होगी तो सम्क 10 कि हम सामान करना हो तो तन से सिवा कर लो, जो कर सकते हैं उनको दान करनी के लिए help कर दो, यह ना पड़े बड़े सेथ हो इसे होते हैं, जो दान तो करना चाहते हो, उनके पास पैसा होता है, बत समय नहीं होता, तो आप उनको help करो, किसी को दान करने में मदद करोगे, वो भी बहुत बढ़ी सि होती है, नाम प्रचार की सेवा कर सकते हो, आप कुछ नहीं कर सकते हैं, घर में ताइब के भ्रगवान का ध्यान तो कर सकते हो, उनका नाम जाब तो कर सकते हो, पास तो कर सकते हो, विश्ण सहसर नाम का पास करो, भागवत पर लो, यह भी सेवा होती है, इसका भी बहुत उ भागी ठाकुर जी जानते हैं कि उन्होंने हमें कितना सक्षम बनाया है और हम क्या कर रहे हैं उन्हें से कुछ नहीं छुपा अच्छा अगला प्रश्न बहुत कॉमरी प्रश्न पूछा जा रहा है कि दान क्या सिर्फ ब्राम्मन को ही करें देखो विशात महताव हमें सुना ठीक है उसमें ब्राम्मन को दान करने का महत्व बताया तो अब एक चीज समझ लो दान दो तरह के होते हैं पहला दान होता है किसी के निमित, मतलब जैसे आप यम्राज के निमित दान कर रहे हैं, भगवान विश्न के निमित दान कर रहे हैं, पित्रों के निमित कुछ देना चाहते हैं, तो वो सारी चीज़ा ब्रहमन को ही दो के, क्योंकि भगवान ने स्वेम ब्रहमन को अपना अध करnद परान में मिलता है. अब दूसरा दान होता है तुमने कर्म की इच्छा से किया हुआ था. मतलब, जब हम सिर्फ अच्छी भावना से या तान करते हैं, मतलब किसी से को कुछ देते हैं जैसे प्याउ लवा ये ज़र्नल है, अच्छा काम है, इसे हमें पुन्य कर्म मिलता है गरीबों में जल दान करना, फल दान करना, कपड़ा देना या जरुत मंदों को कुछ समान देना यह अच्छे शुपकर्म में आता है तो यह आप देखिए, आप किस तरह कर रहे हैं आप चाहें जिसे हम एकादशी पे जर्णल दान करते हैं ठीक है और द्वादशी को अपनी व्रत का पारण करते हैं ब्रह्मन को दान करते हैं तो यह इसका दोनों का फर्क होता है विशाग पुन्निमा को यम्राज के निमित निकाला समान और भगवान विश्णु के निमित निकाला समान सब हम ब्रहमन को देंगे यह जरूरी नहीं कि सारा समान एक ही ब्रहमन को दो अगर आप चाहो तो दो-चार ब्रहमनों के बीच में सारे समान को बाच सकते हो एक प्रशन आया कि कितने घड़े दान करने हैं, तो देखो, एक हम यम्राज के निमित करेंगे, एक विश्णु भगवान और पित्रों के निमित करेंगे, तो दो तो कम से कम चाहिए ही, इसके अलावा गरीबों के लिए भी हम देते हैं, तो वो पूरी तरह से अपके मर्सी ह अच्छे देखो, फक्तों के प्रश्णों के उत्तर के बाद, मैं एक और चीज़ कहना चाहिए, देखो, हम कार्टेक मां के विशाक आदी महीनों में जो भी स्नान नियम लेते हैं, तो महीने के आकरी में उसकी पूर्ती या उध्यापन या पारन करते हैं, इसका मतलब होता है, यह जो विशाक मास का नियम इस बाद मैं ने लिया वो पूरा हुआ. globe होता है कहरे का समापन, इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है, कि यह मैं आगे विशाक अब करतें और शौनेशे करने किसी भी मास में सनान का नीओं 12 साल को डारा साल हमें लगातार करना होता है तक वाक है उसके बाद हम उढ़ातार करते हैं और सिर्ड़ी drift करते हैं पूरी तरह समापन पर अभी जो ये दान-यक हम कर रहे हैं वो हम पूर्थी के लिए कर रहे हैं, ठीक है, तो यह बहुत सारे लोगों को confusion हो रही है, तो इसलिए मैंने कहा, हम मैं इस चीज़ को clear कर देती हूँ, मैं उम्मीद करती हूँ, इस वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी, इसे related आपके पास कोई भी comments या suggestion है, तो प्लीज हमें लिखें, यान बाटने से बढ़ता है, इसलिए इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें, आप हमें Facebook और Instagram पर भी ज़रूर फॉलो करें, प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब, तैंक यू, हरे कुछना,